अक्सर किसी पब्लिक प्लेस में जब आप जाते हैं तो आपको कुछ क्यूआर कोड्स दिखाई देते हैं। आपको लगता है कि इन क्यूआर कोड्स के ज़रिए या तो आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी या फिर कोई लकी ड्रॉ। कई बार ऐसा भी होता है कि आपके पास कुछ लकी ड्रॉ कूपन्स आते हैं और उसमें भी क्यूआर कोड को स्कैन करके एक सही डेस्टिनेशन पर पहुंच के आप अपने गिफ्ट को अवेल कर सकते हैं। कभी सोचा है आपने कि इस तरह के क्यूआर कोड जो है वो आपके पूरे डेटा को चोरी कर सकते हैं? कभी सोचा है आपने कि इस तरह के क्यूआर कोड्स को स्कैन करने के बाद आपका पूरा फ़ोन स्कैन हो सकता है और आपका डेटा चोरी हो सकता है? डेटा चोरी तो छोड़िए, आपके फ़ोन से आपकी बैंकिंग की सारी इन्फॉर्मेशन जा सकती है और इसकी वजह से आपको लग सकती है लाखों, करोड़ों या अरबों की चपत, डिपेंड्स कि आपके अकाउंट में कितना पैसा है। वेल, ये सारी चीज़ें आज सडनली मैं आपके साथ इसलिए डिस्कस कर रही हूँ क्योंकि रिसेंटली मैंने एक प्रोजेक्ट किया और ये प्रोजेक्ट कुछ क्यूआर कोड से रिलेटेड ही था और जो फ़िशिंग के जितने आ, मामले आजकल आ, आ रहे हैं और जिस तरह के ऑनलाइन फ्रॉड्स हो रहे हैं लोगों के साथ, तो उसी को जागरूक करने वाला एक वीडियो बना और उस वीडियो का जो हिंदी रिकॉर्डिंग है वो हिंदी रिकॉर्डिंग मैंने किया। तो बेसिकली ये सब बातें मैं आपको इसलिए बता रही थी क्योंकि जब मैं इस स्क्रिप्ट को पढ़ रही थी तो इस स्क्रिप्ट को पढ़ते हुए, हालांकि मेरी ये आदत नहीं है, मैं जनरली क्यूआर कोड स्कैन करना या फिर आ, कोई डिस्काउंट कूपन्स जो है उसमें स्कैन करके किसी वेबसाइट पर पहुंचना और वहां से जाके उसको अवेल करना, जनरली मैं थोड़े रिलायबल सोर्स के थ्रू ही जाना पसंद करती हूँ, बजाय इसके कि कहीं भी यहाँ वहाँ से कुछ भी क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना और उसके थ्रू किसी डेस्टिनेशन पर पहुंच जाना, किसी वेबसाइट पर पहुंच जाना। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर कोई करे। लोग कई बार, अब मान लीजिए कि आप अपने लोगों के बीच में गेट टुगेदर में बैठे हैं और वहीं पर ही किसी के मोबाइल पर सडनली व्हाट्सएप का टिंग टोंग बजता है और वो बोलता है कि अरे देखो ये क्यूआर कोड आया है और ये मेरे किसी नोन ने ही मुझे भेजा है और इसके थ्रू अगर हम इसको स्कैन करते हैं तो हमें पता चलेगा कि हमें लकी ड्रॉ में क्या मिलने वाला है। तो जब जनरली दूसरे रिलायबल सोर्सेज के थ्रू आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती है तो आपको लगता है कि ये ज़रूर एक सही माध्यम ही है जिसके थ्रू शायद आपको भी कुछ मिल जाए, शायद आपका भी कुछ भला हो जाए। लेकिन वो भला कितना भला होगा ये तो आप एक बार करके <laughs> देखिए, आपको पता चलेगा। But I will completely suggest you कि आप बिल्कुल भी ऐसा मत करिए। और रिसेंट जो मैंने प्रोजेक्ट किया उसके उसको करने के बाद तो डेफिनेटली उसकी स्क्रिप्ट पढ़ने के बाद तो मुझे डेफिनेटली ऐसा ही लगा कि इस तरह नहीं करना चाहिए और क्यूआर कोड स्कैन करने से जुड़े जो मामले होते हैं उनको लेकर थोड़ा सा सीरियस और सजग होने की ज़रूरत है। और एंड्रॉयड फ़ोन हो या फिर आईफोन हो, किसी भी फ़ोन में आजकल मतलब क्यूआर कोड को स्कैन करने के लिए ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें अवेलेबल होती है, तो क्योंकि it's just a click away और आप इजीली उसको स्कैन कर लेते हैं, तो इसलिए इन सब चीज़ों के बारे में आपको बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहने की ज़रूरत भी है। और ये प्रोजेक्ट जो मैंने किया <clears throat> जिसके थ्रू मुझे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली और मार्केट में किस किस तरह के स्कैम्स चल रहे हैं इनके बारे में पता चला। तो आपको बता दूं कि आज इस हफ्ते का प्रोजेक्ट जो मैं अपने चैनल में बताती हूं कि हर हफ्ते करियर में क्या प्रोग्रेस रही, तो आज के इस वीडियो में बस यही प्रोग्रेस है कि ये एक Russian Project है। भले ही रशिया की लड़ाई चल रही है लेकिन फिर भी भाई हमें तो काम मिल रहा है रशिया से। तो रशियन एक प्रोजेक्ट है और इसमें बेसिकली एक क्यूआर कोड के ज़रिए जो है अलग अलग तरह के जो फ्रॉड्स हो रहे हैं उसकी अवेयरनेस को लेकर एक वीडियो डेवलप किया गया जो कई सारी इंटरनेशनल लैंग्वेजेस में बना, जिनमें से एक लैंग्वेज Hindi है। इसके अलावा वियतनामीज़, स्पेनिश और जर्मन, अरबिक, इन लैंग्वेजेस में भी ये वीडियो बना। बट मेरे पास जो प्रोजेक्ट आया वो Hindi लैंग्वेज की रिकॉर्डिंग का है। तो चलते हैं स्टूडियो में और करते हैं इसकी रिकॉर्डिंग और फिर देखते हैं कि कैसा इसका आउटपुट आया है। चलिए।
क्यूआर कोड या क्विक रिस्पॉन्स कोड काले और सफेद स्क्वायर वाले खास तरह के पैटर्न्स हैं, जिनके जरिए किसी जानकारी को संक्षिप्त तरीके से और आसानी से इकट्ठा और दूसरों तक पहुंचाया जा सकता है। ये डिजिटल बारकोड ये डिजिटल बारकोड जैसे ही होते हैं। इन्हें स्मार्टफोन या स्कैनिंग डिवाइस की मदद से स्कैन किया जा सकता है। दुनिया भर में क्यूआर कोड का इस्तेमाल अलग-अलग जरूरतों के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए आप उन्हें प्रोडक्ट पैकेजिंग, रेस्टोरेंट मेन्यू, विज्ञापनों या बिजनेस कार्ड्स पर भी देख सकते हैं। क्यूआर कोड को स्कैन करने पर आप एक वेबसाइट पर पहुंचेंगे। आपसे संपर्क जानकारी मांगी जाएगी या आपको खास छूट और प्रमोशन ऑफर दिए जाएंगे। इन कोडों का उपयोग टिकट के रूप में भी किया जा सकता है, जिससे आप केवल कोड दिखाकर किसी कार्यक्रम में या किसी यात्रा में जाने के लिए क्विक एक्सेस पा सकते हैं। सही है यार, क्यूआर कोड के जरिए कितनी कितनी चीजें हो जाती हैं। खैर ये सही स्क्रिप्ट बढ़िया है। <coughs> कितना हुआ? 25 सेकेंड्स। ओके, आगे चलते हैं। अगर आप किसी अनजान स्रोत से मिले क्यूआर कोड को स्कैन करते हैं तो ऐसा करना खतरनाक हो सकता है। अविश्वसनीय स्रोतों द्वारा प्रदान किए गए क्यूआर कोड स्कैन करने से डेटा चोरी हो सकता है और आपकी निजी जानकारी आपकी मर्जी के बिना किसी और के पास पहुंच सकती है। गलत इरादे से बनाए गए क्यूआर कोड का इस्तेमाल करने पर यूजर्स असली वेबसाइटों के बजाय उनसे मिलती-जुलती नकली वेबसाइटों पर पहुंच सकते हैं। इन धोखाधड़ी वाली वेबसाइटों का उद्देश्य यूजर्स को अपनी निजी जानकारी जैसे लॉगिन क्रेडेंशियल्स या क्रेडिट कार्ड की जानकारी देने के लिए उकसाना है। इस तरह सीधे-साधे लोग फर्जी क्यूआर कोड को स्कैन करके फिशिंग हमलों का शिकार हो सकते हैं।
भाई ज़बरदस्त स्क्रिप्ट है मतलब कि साफ साफ बता रहे हैं कि अ, मतलब जो सिमिलर वेबसाइट्स होती हैं उन पर कैसे पहुंच जाते हैं लोग और लोगों को ज़रा भी अंदाज़ा नहीं होता कि क्यूआर कोड स्कैन करके वो एक मतलब ऐसी वेबसाइट पर पहुंच गए हैं जहां पर उनके उनका सारा डेटा गायब होने वाला है, उनके सारे पैसे उड़ने वाले हैं। टू गुड यार, very good Russians, you are very good. आगे चलते हैं। <laughs> क्यूआर कोड को स्कैन करने से जुड़ा एक और खतरा ये है कि ये किसी मालवेयर से लिंक हो सकता है, जो कोड स्कैन करने के बाद आपके डिवाइस पर डाउनलोड हो जाता है। आपके डिवाइस पर आने के बाद मालवेयर आपकी डिवाइस की सभी गोपनीय चीजों तक पहुंच सकता है, आपका कीमती डेटा चुरा सकता है। इसके अलावा अवैध रूप से आपके डिवाइस का एक्सेस भी किसी को दे सकता है। ओके, और आखिरी बात, और आखिरी बात, ललचाने वाले हर एक ऑफर को शक की नजर से देखें।
रीटेक।
अगर कोई क्यूआर कोड झांसा देने वाले ऑफर, इनाम या छूट देने जैसे झूठे सपने दिखाकर कुछ ज्यादा ही सच्चा होने का वादा करता है तो बहुत सावधान रहें। स्कैम करने वाले लोग अक्सर अनजान व्यक्तियों को लालच देने के लिए इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। क्यूआर कोड से संबंधित सुरक्षा के बारे में ताज़ा खबरें और जानकारी रखना बहुत जरूरी है। खतरों को समझकर और सही सावधानियां बरतकर आप अपनी निजी जानकारी और डिवाइसों को सुरक्षित रखते हुए इस तकनीक का लाभ उठा सकते हैं। ऐसे कई सुरक्षा उपाय हैं जो क्यूआर कोड इस्तेमाल करने से संबंधित खतरों को कम करने में मदद करते हैं। सुरक्षा के अच्छे तौर तरीकों के उदाहरण चुनें। डन। वैसे ये समझ आ गई मुझे यहाँ पर ये करने के बाद कि इसके बाद और काम आने वाला है, क्योंकि इसमें अब आगे लास्ट में उन्होंने बोला है कि सुरक्षा के उपाय हैं क्यूआर कोड इस्तेमाल करने के। सो, अगर ये पास हो जाता है माय फॉलोअर्स एंड फैंस, अगर ये पास हो जाता है तो डेफिनेटली बहुत सारा और काम आने वाला है। So wish me luck for this. अभी के लिए ये तो कंप्लीट हो गया। Thank you.
आज का ये जो सेशन था, लाइव सेशन, जिसमें हमने एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट की रिकॉर्डिंग करी and of course Hindi language में करी है, तो इसमें बेसिकली क्यूआर कोड से रिलेटेड जितने भी फ्रॉड्स हैं, स्कैम्स हो रहे हैं, उनसे रिलेटेड ये स्क्रिप्ट था और इसको करने में बहुत मज़ा आया क्योंकि ये एक पहली बात तो ये एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है, तो इंटरनेशनल प्रोजेक्ट तो अपने आप में काफ़ी you know reputed हो जाता है, तो उसका एक अलग मज़ा है। सेकेंडली, इस प्रोजेक्ट के थ्रू, इसके स्क्रिप्ट के थ्रू मुझे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जानने को मिली कि क्यूआर कोड से रिलेटेड स्कैम्स किस किस तरह के होते हैं और उनमें आप किस किस तरीके से फंस सकते हैं, या क्यूआर कोड जैसे आपको कहीं नज़र आए तो आपको आपके दिमाग में सबसे पहले तीन चार थॉट्स क्या होने चाहिए। तो काफ़ी नॉलेजफुल रहा, इंटरेस्टिंग रहा और मज़ा भी आया। होपफुली आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर आप भी कभी क्यूआर कोड से रिलेटेड किसी स्कैम में फंसे हैं या फिर आपके पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो आपको लगता है कि बाकियों के लिए भी जानना बहुत ज़रूरी है, तो कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियोस मेरे अच्छे लग रहे हो, रोज़ वीडियोस डालती हूँ अलग अलग चीज़ों के ऊपर, तो अगर अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप इसी तरह से फैमिली के साथ, यानी मेरी वाली जो ये फैमिली है, इसके साथ आप जुड़े रहें। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो के साथ कुछ और नई डेवलपमेंट्स के साथ आती हूँ, हाजिर होती हूँ और आपको बताती हूँ कि करियर में आगे क्या चल रहा है। आज के लिए इतना ही, बाय।